ओम शांति। आज 7 अक्टूबर 2022 है। जीवन जीने की कला क्या है, किस प्रकार से इस जीवन को जिया जाता है, ये बात हम आज के Slogan के द्वारा जानते हैं। सुनते हैं आज का Slogan. मन को सदा रूहानी मौज में रखना, यही जीवन जीने की कला है। दुनिया के हिसाब से मौज मनाना अर्थात खाना पीना, घूमना, नाचना गाना, ये सब है मौज मनाना। दुनिया में लोग दो प्रकार के होते हैं जो मौज मनाते हैं। एक होते हैं जिनके ऊपर कोई जिम्मेवारी नहीं, इसलिए उनको कोई प्रकार की चिंता नहीं होती है। थोड़ा बहुत जीवन में कमाते हैं, उस कमाई को लेकर के वो मौज मनाते हैं। जीवन में कभी जमा करने का संकल्प ही नहीं आता है, इसलिए जो कमाया वही खाया, इसलिए वर्तमान को ही एंजॉय करना पसंद करते हैं। इसी को मौज मनाना लोग मानते हैं। दूसरे वो लोग होते हैं जो अपने जीवन में बहुत मेहनत करके हर प्रकार से हर चीज़ को प्राप्त करने की कोशिश करते हैं और प्राप्त भी कर लेते हैं मेहनत के आधार से, और अपने भविष्य के लिए जमा करते जाते हैं। वे अपने वर्तमान और भविष्य को इतना सक्षम बना लेते हैं कि उसको आगे की चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ती है। इसीलिए वे अपने आप से संतुष्ट होते हैं और दूसरों को भी संतुष्ट कर पाते हैं। इसलिए अपने जीवन में वर्तमान जीवन को वो एंजॉय करते हैं, इसको मौज मनाना वो लोग कहते हैं। ठीक इसी प्रकार से इस अलौकिक जीवन में भी कई ऐसे ब्राह्मण हैं जो मौज मनाते हैं। एक ब्राह्मण ऐसे होते हैं जो वर्तमान समय के जो पुरुषार्थ है, थोड़ा बहुत अपने हिसाब से पुरुषार्थ किया, थोड़ा बहुत अपने हिसाब से सेवा की, योग में थोड़ा बहुत अनुभव किया, और जो सेवा का प्रत्यक्ष फल मिलता है उस प्रत्यक्ष फल को एंजॉय कर रहे हैं। जो योग में थोड़ा बहुत अनुभूति हुई उस अनुभव को ही एंजॉय कर रहे हैं। आगे के लिए जमा नहीं किया है, बस कमाया और खाया, इसी को ही मौज मनाना कहते हैं।
दूसरे वो भी ब्राह्मण होते हैं जो अपने पुरुषार्थ से गहराई में जाकर के जो पुरुषार्थ करते हैं, उस पुरुषार्थ को जमा के खाते में वो वे जमा कर लेते हैं। योग ऐसी गहराई में करते हैं जो योग की जो शक्ति है वो जमा कर लेते हैं, दुआ के खजाने जमा कर लेते हैं, पुण्य के खाते जमा कर लेते हैं और जो सेवा के बाद जो बल मिलता है वो भी जमा कर लेते हैं। भविष्य के लिए इतना जमा हो जाता है कि वर्तमान में भरपूरता की महसूसता होती है। वर्तमान में प्रत्यक्ष फल तो है ही है, लेकिन भविष्य में भी बहुत कुछ जमा कर लेते हैं। इसलिए अपने अंदर की संतुष्टता के कारण से, प्राप्तियों के कारण से, भरपूरता के कारण से अपने अंदर के जो है मौज मनाते रहते हैं, जिसको बाबा ने आज कहा रूहानी मौज। रूहानी मौज माना अतीन्द्रिय सुख में रहना, बाबा के प्यार का अनुभव करना, कदम कदम पर मेहनत करते हुए भी मोहब्बत का अनुभव करना, इसको कहा जाता है रूहानी मौज। तो यही जीवन जीने की कला है। आइए हम आज इस पर अटेंशन दें। हमें अपने जीवन जीने की कला को श्रेष्ठ बनाना है और मौज में रहना है। ओम शांति।